Hello guys, welcome back to our YouTube channel. जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम अब शुरू करने जा रहे हैं Exercise 8.2 class tenth trigonometry का जो चैप्टर है, और इसमें हमें trigonometric ratios जो कि हमें पता है ऑलरेडी छः होते हैं, उनके अलग-अलग एंगल पर अलग-अलग वैल्यूज़ को याद करना होता है। और आज उन्हीं को हम लोग एक ट्रिकी वे में बताएंगे आपको। हालांकि पहले भी बेसिक्स वीडियो में हमने बता दिया है, लेकिन और easy करके और आसान करके आपके सामने एक बार पुनः हम इसको रखेंगे, ठीक। और आपको ये चीज़ें बस अपने दिमाग में रख लेनी है कि ये कैसे आ रहा है, और फिर ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू आपके दिमाग में वैसे ही बैठ जाएंगी। अगर ना भी बैठे तो एग्जाम में एक बार आपके बोर्ड के एग्जाम में जब आप देखेंगे पेपर कि इस पर कुछ क्वेश्चंस आए हैं कि नहीं जिसमें वैल्यू रखना है, अगर क्वेश्चंस आए होंगे तो शुरू के एक मिनट से भी कम आपका ये समय लगेगा, आप एक जगह सारी वैल्यूज़ को लिख लेंगे। करीब अगर आपको प्रैक्टिस हो जाएगा, दो तीन बार आप लिखने की कोशिश करेंगे तो पंद्रह से बीस सेकंड में ही आप ये सारी वैल्यूज़ लिख लेंगे। तो चलिए हम लोग चलते हैं पहले वैल्यूज़ को याद करने की ओर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें ये पता है कि छः trigonometric ratios होते हैं, एक साइन थीटा, उसके बाद कॉस थीटा, फिर टेन थीटा, फिर कॉट थीटा, फिर सेक थीटा और फिर कॉसेक थीटा, ठीक। कितने कितने डिग्री पर, zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree और नाइन्टी डिग्री। इन्हीं पर हमें केवल याद होना चाहिए। और यकीन मानिए मैं आपको ये पूरा Exercise सॉल्व भी कराऊंगा। इससे पहले 8.1 की सारी वीडियोस पोस्ट हो गई हैं हर एक क्वेश्चन का, और 8.2 का भी, 8.3 का भी सारा पोस्ट होता जाएगा। यकीन मानिए आपको इसके अलावा और कुछ भी याद करने की आवश्यकता नहीं है। जितना मैं बता रहा हूँ बस इतना ही आपको याद करना है, ठीक। तो देखिए आपको ज़ीरो से और वन तक, फिर टू तक, फिर थ्री तक और फोर तक तो नंबर आता ही होगा। फिर सब में आप ये फोर लास्ट है, फोर से ही डिवाइड करना शुरू कर दीजिए, कर दिए, ठीक। इसके बाद सब में रूट लगा दीजिए, और बस यही जब आपने रूट लगाया ना, आपको यहीं से बस सॉल्व कर देना है। हो गया पहले वाले का आंसर जीरो बाई फोर, आंसर हो गया जीरो। जीरो को रूट में भी रख के आप क्या करेंगे, कुछ भी वैल्यू नहीं आती है, तो आंसर कितना आ जाता है, जीरो आ जाता है, ठीक। वन बाई फोर, वन का रूट से बाहर वन ही आ जाता है, और रूट फोर का रूट से बाहर जाएगा टू आ जाता है, यानी आंसर क्या हो जाएगा वन बाई टू, ठीक। तो इसको मिटाया हमने क्या लिख लिया, वन बाई टू। देखिए रूट टू का बाहर तो कुछ नहीं आता है, हो जाता है रूट टू, ठीक है, और फोर का बाहर आता है टू, लेकिन उससे पहले क्या हो जा रहा है, हम काट लेंगे ना, ठीक। जब हम इसको काट लिए तो इसके बाद से अब क्या लिखेंगे, अब वन का रूट तो वन आ जाता है और टू का रूट ही नहीं होता, तो रूट टू लिख लेंगे, वन बाई रूट टू, ठीक। तो हम यहाँ लिख लिए वन बाई रूट टू। अब ये अंडर रूट थ्री बाहर ही कुछ नहीं आता है, फोर का टू आता है, तो हम क्या लिख लेंगे, रूट थ्री और फोर का क्या आता है टू, तो root three by two erase करके लिख ले रहे हैं, रूट थ्री बाई टू, ठीक। और four by four one, one का रूट क्या होता है, वन ही हो जाता है सीधा, अब ये याद हो गया। देखिए इनमें कुछ ऐसा रिलेशन है, ऐसा वाला, मतलब जैसे इधर से गए वैसे उल्टा वापस आ जाइए। तो उल्टा वहाँ पे देखिए जरा क्या है, वन है, यहाँ पर क्या है under root three by two, यहाँ क्या है वन बाई रूट टू, फिर यहाँ क्या है वन बाई टू, फिर वहाँ जीरो, काम खत्म। ठीक, टेन थीटा क्या होता है? टेन थीटा होता है sine theta by cos theta, formula पता होगा आपको, बेसिक्स में मैंने पढ़ाया है। तो जीरो बाई वन आंसर कितना हो जाएगा, जीरो। ये टू से टू काट दीजिए, वन बाई रूट थ्री बच गया। ये सेम से सेम कटेगा, कोई भी चीज़ सेम से सेम कटती है वन बार में कट जाता है। टू से टू कट जाएगा, under root three by one, under root three केवल हो जाता है। वन बाई जीरो क्या हो जाता है, अनडिफाइंड या फिर नॉट डिफाइंड, नॉट डिफाइंड। ठीक, अब याद रखिए जैसे टेन में ऐसे गए वैसे आपको उल्टा आना है, तो उल्टा आ जाइए, क्या हो जाएगा नॉट डिफाइंड, फिर क्या हो जाएगा अंडर रूट थ्री, फिर क्या हो जाएगा वन, फिर वन बाई रूट थ्री, फिर उसके बाद से जीरो, काम खत्म। फिर सेक थीटा याद रखिए, सेक कॉस का उल्टा होता है, सेक कॉस का उल्टा होता है, तो कॉस वन बाई वन है, उल्टा कर दीजिए तो भी तो वन ही आएगा। इसको उल्टा करिए टू बाई रूट थ्री, इसको उल्टा करिए क्या हो जाएगा रूट टू, इसको उल्टा करिए टू, जीरो बाई वन उल्टा करिए क्या हो जाएगा नॉट डिफाइंड, यही वाला। ठीक, अब याद करिए ऐसा रिलेशन उल्टा से लेके घुमा दीजिए, नॉट डिफाइंड, उसके बाद से फिर टू, फिर रूट टू, फिर टू बाई रूट थ्री और उसके बाद से वन, ख़त्म। ठीक, तो कुछ दिमाग तो नहीं लगाना पड़ा। ठीक, उम्मीद है कि आपको ये वैल्यू याद हो जाएगी, क्योंकि इसके बाद जो वीडियो आएगा आपको एक एक क्वेश्चन सॉल्व कराया जाएगा, उससे पहले आपको ये याद हो जानी चाहिए, याद रखिएगा। ठीक, तो चलिए Exercise 8.2 के लिए तैयार रहिएगा, इसको याद करके और दो तीन बार प्रैक्टिस करके। बहुत बहुत धन्यवाद इसको वीडियो को अंत तक देखने के लिए, जुड़े रहिएगा हमारे साथ। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलना और सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है। ठीक, जुड़े रहिए।